अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my cooking with APS. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Chicken Tikka Biryani. ये बहुत ही tasty और बहुत मज़े का लगता है। ये बहुत ज़्यादा चटपटा बनकर तैयार होता है और इसका फ्लेवर भी बहुत अलग होता है। इस biryani को चटनी और रायता के बगैर भी खा सकते हैं। ये इतना ज़्यादा चटपटा और स्पाइसी बनकर तैयार होता है। ये आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया है चिकन। ये तीन पाव है यानी 775 ग्राम। इसे अच्छे से वॉश कर लेना है और दो बड़े पीस हमने लिए हैं, इसमें कट लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने कट लगा लिया है। इसी तरीके से चारों तरफ से कट लगा लेना है। और ये जो biryani बनती है थोड़े बड़े पीस होते हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर थोड़ा बड़ा पीस लिया है। तो अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले इसमें जाएगा एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन बड़ा चम्मच फ्रेश गाढ़ा दही, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये होममेड गरम मसाला पाउडर है। और यहाँ पर हमने लिया है तंदूरी चिकन मसाला। तो आप कोई भी ब्रांड का मसाला ले लीजिए, चिकन टिक्का मसाला हो या तंदूरी चिकन मसाला हो, एक बड़ा चम्मच ऐड कर लेना है और नमक पसंद के मुताबिक ऐड करना है और एक छोटी चम्मच नींबू का रस ऐड करना है। इससे चिकन में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास कोई भी तरह का चिकन टिक्का मसाला नहीं है तो इस पॉइंट पर चिकन मसाला जो आता है वो ऐड कर दें और दो से तीन pinch red yellow food colour add कर देना है। इससे भी आपके चिकन पर कलर बहुत अच्छा आएगा। सभी चीज़ों को डालने के बाद चिकन को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। चिकन टिक्का बना रहे हैं तो इसमें कोयले का धुआं देना है, तो बीच में स्पेस बना लेना है और एक छोटी कटोरी रख लेनी है। कोयला जलने के लिए हमने फ्लेम पर रख दिया था, तो कोयला तैयार हो चुका है। तो इस तरीके से चिमटे से पकड़कर इस कटोरी में डाल देना है और आधी छोटी चम्मच इसमें मैं तेल ऐड कर रही हूँ ताकि इसमें स्मोक और क्रिएट हो, और इसे ढक कर आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। आधा घंटा हो चुका है तो इसकी लीड मैं हटा लेती हूँ। तो अब कटोरी ठंडी हो चुकी है तो इसे भी हटा लेते हैं। ये चिकन फ्राई करने के लिए तैयार हो चुका है, तो चलिए आगे देखते हैं। हमने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, इसमें तीन बड़ा चम्मच तेल ऐड करना है। तेल गरम हो चुका है तो अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। ये ख्याल रहे कि इस पॉइंट पर हमें फ्लेम को मीडियम कर देना है और जितने भी चिकन है मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे ताकि सारे चिकन बहुत अच्छे से अंदर तक गल जाएं।
साइड हो चुका है तो अब दूसरी साइड भी इसे फ्राई कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमने इसे पलट लिया है और सभी चिकन पर कलर बहुत अच्छा आ गया है। इसी तरीके से आपको चिकन फ्राई कर लेना है उलट पलट कर। अगर हाई फ्लेम पर हम फ्राई करेंगे तो कलर ऊपर से आ जाएगा, मगर अंदर कच्चा रह जाएगा। इसीलिए मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें। चिकन के ऊपर कलर बहुत अच्छा आ गया है और चिकन भी अंदर से गल गया है तो इसे हम निकाल लेंगे और उसके बाद जितने बाकी चिकन बचे हैं सभी को इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। इसे निकालने के बाद हमने बाकी चिकन भी जो था उसे भी फ्राई कर लिया है। तो अब चलिए आगे देख लेते हैं। हमने यहाँ पर एक और बर्तन ले लिया है, इसमें तीन चौथाई कप हमने तेल ऐड कर दिया है। तीन चौथाई कप या एक कप तक तेल ऐड कर सकते हैं। और हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है, जिसे बहुत बारीक काटना है। तो यहाँ पर हम इस तेल में ऐड कर देंगे। biryani में फ्राई अनियन की ज़रूरत पड़ेगी तो इस पॉइंट पर आपको सबसे पहले प्याज को फ्राई करके निकाल लेना है, उसके बाद मसाले भुननी है। तो यहाँ पर देखिए प्याज में कलर आ चुका है, हाफ डन हो जाए तो फ्लेम को लो कर दें। तेल की अपनी हीट भी होती है और लो फ्लेम पर प्याज पर बहुत प्यारा कलर आता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने प्याज को फ्राई कर लिया है। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेना है। सभी प्याज को हमने निकाल लिया है। अब इस प्याज को अलग-अलग कर देना है ताकि ये कुरकुरा रहे, यानी क्रिस्पी हो। तो इसी तेल में अब कुछ खड़े गरम मसाले हम ऐड करेंगे। तो जैसे हमने यहाँ पर ले लिया है एक स्टार एनिस और तीन हरी इलायची, तीन लौंग, दो दालचीनी एक इंच की है, छः से सात है, काली मिर्च एक छोटी सी जावित्री इसमें डाल देना है। जब ये चटकने लगे तब इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। उसके बाद फ्लेम को लो कर देना है और इसे फ्राई कर लेना है। जब ये इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए तो हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, जिसे काट लिया है। काटने के बाद इसमें ऐड कर दिया है। टमाटर डालने के बाद हमने लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए फ्राई किया है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच biryani मसाला कोई भी ब्रांड का हो, एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी, एक बड़ा चम्मच कूटी हुई हरी मिर्च, 10 से 12 हरी मिर्च ले लेना है और मिक्सर में बगैर पानी का पीस लेना है। तो इस तरीके से मिर्च आपका तैयार हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच ऐड कर दिया है। अब इसमें नमक पसंद के मुताबिक डालना है और यहाँ पर फ्लेम लो है, आप ये ख्याल रखें और इसे फ्राई कर लेना है दो मिनट के लिए। मसाले को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे फ्राई अनियन जो हमने किया था। तो जितना हमने फ्राई किया था उसका आधा से थोड़ा ज़्यादा हमने यहाँ पर क्रश करके ऐड कर दिया है। हाथ से क्रश कर लेना है और यहाँ पर आधा कप गाढ़ा दही ऐड करना है, बिल्कुल फ्रेश ऐड करना है और डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है।
दही डालने के बाद हमने दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से भून लिया है मसाले को। अब इसमें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने ले लिया है दो मुट्ठी धनिया की और दो मुट्ठी पुदीना की। तो आधा हम धनिया और आधा पुदीना ऐड कर देंगे मसाले में। डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है, इसे अब भुनना नहीं है, बस मैं यहाँ पर मिक्स कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए चिकन को ऐड कर देंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हाँ, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए, इससे हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। चिकन को मसाले में डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें आधा कप पानी ऐड करना है। पानी ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमने पानी इसलिए ऐड किया है कि मसाला थोड़ा पतला हो जाए और हम जब चावल के लेयर पे इसे सेट करें तो मसाले सारे चावल के ऊपर अच्छे से सेट हो जाए। ऐसा करने से चावल पर सारे मसाले का फ्लेवर आ जाता है। अब इसे ढककर लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए पका लेना है। दो मिनट हो चुका है तो इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। ये चिकन और ग्रेवी दोनों बहुत अच्छे से तैयार हो गया। आप देख सकते हैं जो ग्रेवी का टेक्सचर है इसी तरीके से रखना है आपको, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। चिकन तैयार हो गया है तो चलिए अब चावल तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जितना चावल लिया है उसका तीन गुना पानी लिया, उससे थोड़ा ज़्यादा है। दो तेज़पत्ते, एक छोटी चम्मच शहजीरा, दो हरी इलायची, एक दालचीनी, एक काली इलायची, सात से आठ साबुत काली मिर्च और चार लौंग। इस गरम मसाले को इस पानी में डाल देना है। अब हम इसमें दो हरी मिर्च ऐड करेंगे, थोड़ी सी धनिया और थोड़ी सी पुदीना भी ऐड कर देना है, आधी छोटी चम्मच नींबू का रस और एक छोटी चम्मच कुकिंग ऑयल यानी तेल ऐड करना है। अब इसे ढककर उबाल आने का इंतज़ार करना है। तो उबाल आ चुका है, यहाँ पर मैं ढक्कन हटा दी और इसमें जितने मसाले हमने डाला है सभी को स्ट्रेनर से निकाल लेना है, क्योंकि मसाले में भी हमने खड़े मसाले का इस्तेमाल किया है तो मुंह में बहुत आएंगे। अब इस पानी में चावल ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने तीन पाव चावल ले लिया, अच्छे से वॉश कर लेना है। ये biryani का चावल है और इसे एक घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। तो चलिए अब पानी में हम इस चावल को डाल देते हैं। अब हम इसमें दो बड़ा चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करने के बाद एक बार हल्के हाथों से चला लेना है। चलाने के बाद इसे ढक देना है और ढक कर एक उबाल आने का इंतज़ार करना है। आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक और हमने बर्तन ले लिया है, इसमें एक बड़ा चम्मच तेल ऐड करेंगे और इस तेल को इस बर्तन में चारों तरफ फैला लेना है। ऐसा करने से जो हम चावल का लेयर लगाएंगे वो बर्तन में चिपकेगा नहीं। पानी में उबाल आ गया होगा तो हम चावल देख लेते हैं। तो देखिए उबाल आ चुका है, ढक्कन हमने हटा दिया है और यहाँ पर फ्लेम को मीडियम कर दिया है। तो यहाँ पर हमने चावल को बहुत अच्छे तरीके से पका लिया है।
आपको अभी मैं दिखाती हूँ। तो दो कन्नी यहाँ पर रहेगा तो आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है। आप चाहें तो चावल का सारा पानी एक बार निकाल लें, मैं यहाँ पर स्टेनर से निकाल कर और दूसरे बर्तन में फैला रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो हमने तेल लगा कर रखा था उसी में हमने चावल को डाल दिया है। इस तरीके से मैं चावल डाल रही हूँ, बस उसी तरीके से आपको भी फॉलो करना है। अब इसमें हमने थोड़ा सा biryani मसाला डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा पुदीना डाल देना है। और जो हमने प्याज बचा के रखा था फ्राई अनियन, उसे यहाँ पर डाल देना है। और जो चिकन तैयार किया है यहाँ पर सेट कर लेना है। मेरे चावल की क्वांटिटी कम है तो दो लेयर लगा रही हूँ, अगर आपके चावल की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप तीन लेयर भी लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको चिकन डालने के बाद फिर से ऊपर से चावल ऐड कर देना है। अब चावल को अच्छे तरीके से चम्मच से सेट कर लेना है। अब इसके ऊपर फिर से biryani मसाला ऐड करेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर ऐड करना है, थोड़ी सी धनिया और थोड़ा सा पुदीना और फ्राई अनियन थोड़ा सा ऐड कर देना है। अब इसके ऊपर फिर से चिकन डाल देना है। चिकन के जितने मसाले बचे हैं सभी को इस पॉइंट पर डाल देना है। ये biryani दम लगने के लिए तैयार हो गई है। अब इसके ऊपर एक कपड़ा रखना है। अब इसे ढक्कन से ढक देंगे और इस ढक्कन के ऊपर कोई भारी सामान रख देना है ताकि इसकी स्टीम बाहर ना निकले। अब इसे 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पर दम देना है। तो यहाँ पर 20 मिनट हो चुका है, उसके 10 मिनट के बाद मैं इसे खोल रही हूँ। ये देखिए, वाह क्या ज़बरदस्त बनकर biryani तैयार हुई है। ये बहुत ही tasty और बहुत ही मज़ेदार लगती है। इसमें हमने ना कोई तरह का रायता बनाया है और ना ही चटनी बनाई है। इसी तरीके से हमने इसे खाया है और ये बहुत ज़्यादा tasty लगी है। इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। Chicken Tikka Biryani बनकर रेडी हो चुकी है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।